नमस्कार दोस्तों, मैं अमित जांगड़ा स्वागत करता हूं आपका YouTube channel general dose by AJ पर। दोस्तों, फाइनल ईयर के विद्यार्थियों के लिए दो बड़ी अपडेट हैं। हाल ही में आदित्य Thakrey ने यूजीसी की गाइडलाइन के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी है। दूसरा, यूजीसी ने अपना नया नोटिस जारी करके बताया है कि फाइनल ईयर के एग्जाम्स को कंडक्ट करवाना क्यों ज़रूरी है। हम दोनों ही बातों को डिस्कस करेंगे दोस्तों। सबसे पहले देख लेते हैं। देखिए, आदित्य ने यूजीसी के निर्णय को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी। यूजीसी का अंतिम वर्ष की परीक्षा कराने का निर्देश। महाराष्ट्र के कैबिनेट मंत्री व युवा शिवसेना के अध्यक्ष आदित्य Thakrey ने विश्वविद्यालयों की अंतिम वर्ष की परीक्षा कराने के यूजीसी के निर्णय के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की है। यूजीसी ने विश्वविद्यालय को अंतिम वर्ष की परीक्षा 30 सितंबर तक कराने का निर्देश दिया है। युवा शिवसेना सचिव वरुण सरदेसाई ने यह जानकारी दी। याचिका में मांग की गई कि यूजीसी विश्वविद्यालयों को अपने क्षेत्र में कोरोना संक्रमण की स्थिति के अनुसार अंतिम सेमेस्टर व अंतिम साल की परीक्षा कराने की छूट हो। तो दोस्तों, जैसा कि पहले ही आप लोगों को बताया जा चुका है कि महाराष्ट्र सरकार इसके लिए पहले ही विरोध अपना प्रकट कर चुकी है, उसके बावजूद यूजीसी ने अपना कोई निर्णय नहीं बदला है और बहुत से ऐसे स्टेट हैं जो इसके खिलाफ अपना विरोध प्रकट कर चुके हैं, जिन्होंने अपनी स्टेटमेंट जारी करके बताया है कि वो फाइनल ईयर के एग्जाम्स कंडक्ट करवाने में असमर्थ हैं। उसके बावजूद यूजीसी अपने निर्णय को बदलने के लिए तैयार नहीं है। चलिए दोस्तों, अभी देख लेते हैं यूजीसी का जो नया नोटिस आया है। देखिए दोस्तों, कल ही यूजीसी ने अपना नया नोटिस जारी करके बताया है कि फाइनल ईयर के एग्जाम्स को कंडक्ट करवाना क्यों ज़रूरी है। देखिए, विश्वविद्यालयों के लिए टर्मिनल सेमेस्टर सेमेस्टरों अंतिम वर्ष की परीक्षाएँ परीक्षाएँ शिक्षा प्रणाली और विद्यार्थियों के ज्ञान अर्जन, कौशल और अन्य दक्षताओं के आंकलन का एक अभिन्न अंग है। परीक्षाओं में प्रदर्शन, योग्यता, आजीवन विश्वसनीयता, प्रवेश, छात्रवृत्ति, अवार्ड, प्लेसमेंट और बेहतर भविष्य की संभावना के लिए व्यापक वैश्विक स्वीकार्यता में योगदान देता है। देखिए दोस्तों, तीन साल की ग्रेजुएशन की जो डिग्री होती है, ढाई साल हो चुके हैं, उसमें ये आंकलन विद्यार्थी का नहीं कर पाए कि वो विद्यार्थी कैसा है। ये एक सेमेस्टर की परीक्षा लेकर के ये आपका निचोड़ निकाल लेंगे। अगला, America, Britain, Canada, Germany, Australia, Singapore, Hong Kong और अन्य देशों सहित विश्व भर में बड़ी संख्या में सर्वोत्तम विश्वविद्यालयों ने परीक्षाएं संचालित की हैं या संचालित कर रहे हैं, जिनमें वे विभिन्न विकल्प जैसे कि ऑनलाइन, ऑफलाइन, मिश्रित या परीक्षाओं के अन्य वैकल्पिक रूप अपना रहे हैं। देखिए दोस्तों, इन्होंने जितने भी कंट्री के नाम यहाँ पर लिखे हैं वो सारी डेवलप्ड कंट्री हैं।
और ज़बरदस्त वहाँ पर फैसिलिटी हैं और कोरोना के केसेस भी वहाँ पर लगभग लगभग कंट्रोल में आ चुके हैं अमेरिका को छोड़ करके। ये लोग इतनी बड़ी बड़ी कंट्री के साथ इंडिया का कंपेयर कर रहे हैं तो इनको कंपेयर एजुकेशन का भी करना चाहिए। वहाँ का एजुकेशन सिस्टम कितना ज़बरदस्त है और इंडिया का कितना लो लेवल है सभी को पता है, ये कोई बताने की बात नहीं है। अगला पॉइंट, विद्यार्थियों के विश्व स्तरीय शैक्षणिक और कैरियर की प्रगति से संबंधित वरिष्ठतर हितों की रक्षा के लिए विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने 29 अप्रैल 2020 को परीक्षाओं और शैक्षणिक कैलेंडर के बारे में दिशा निर्देश जारी किए, जिसमें उल्लेख किया गया कि टर्मिनल सेमेस्टर सेमेस्टरों अंतिम वर्ष की परीक्षाएं 1 से 15 जुलाई 2020 के बीच संचालित की जा सकती हैं। बढ़ती हुई कोविड नाइन्टीन महामारी की स्थिति को देखते हुए जुलाई 2020 के महीने में परीक्षाओं का संचालन करना ठीक था, इसलिए गृह मंत्रालय, मानव संसाधन विकास मंत्रालय और विशेषज्ञ समिति की रिपोर्ट के निर्देशों के अनुसार यूजीसी ने परीक्षाओं और शैक्षणिक कैलेंडर के बारे में 6 जुलाई 2020 को संशोधित दिशा निर्देश जारी किए। देखिए दोस्तों, इस नोटिस के अंदर कुछ खास बताया नहीं गया, वही घसी पिटी इनकी बातें हैं, लेकिन एक रिपोर्ट इनकी आई है। हाल ही में विश्वविद्यालयों को परीक्षा के संचालन की स्थिति से अवगत कराने के लिए आग्रह किया गया था। 945 विश्वविद्यालयों यूजीसी द्वारा 1/6/2020 तक बनाई गई सूची के अनुसार में से 755 विश्वविद्यालय, 120 सम विश्वविद्यालय, दो सौ चौहत्तर निजी विश्वविद्यालय, 40 केंद्रीय विश्वविद्यालय और 321 राज्य विश्वविद्यालय से सूचना प्राप्त हुई थी। शेष विश्वविद्यालयों से सूचना प्राप्त की जा रही है। 755 विश्वविद्यालयों में से 560 विश्वविद्यालयों ने परीक्षा संचालित की है या संचालित करने की योजना बना रहे हैं, जिसका विवरण निम्नानुसार है। एक सौ चौरानवे विश्वविद्यालय पहले ही परीक्षा ऑनलाइन ऑफलाइन आयोजित कर चुके हैं। तीन सौ छियासठ विश्वविद्यालय अगस्त सितंबर में परीक्षा ऑनलाइन ऑफलाइन मिश्रित पद्धति आयोजित करने की योजना बना रहे हैं। इसके अतिरिक्त 27 निजी विश्वविद्यालय जो 2019-20 के दौरान आज तक स्थापित किए गए, उनका पहला बैच अभी तक अंतिम परीक्षा के लिए पात्र नहीं बना है। तो दोस्तों, ये एक नई रिपोर्ट थी इनकी, जिसके अंदर बताया गया है कि कितने विश्वविद्यालय ऐसे हैं जिन्होंने परीक्षाएं करवा ली हैं और कितने ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक करवाई नहीं है और कौन-कौन इसके लिए योजना बना रहे हैं। दोस्तों, 4 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट का इसके ऊपर फैसला आना है, तब तक आप लोगों को इंतज़ार करना होगा और अपनी पढ़ाई को जारी भी रखना होगा। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।